तो देखो भाई लोग recently मारूती सुजुकी ने Grand Vitara को इंडियन माकेट में लाँच किया था इसके अलावा Toyota ने High Rider को इंडियन माकेट में लाँच किया था लेकिन बहुत सरे लोग confused है कि मारूती सुजुकी ने क्या क्या चीज़े बनाई है इन दोनों ही कारों के अंदर और य पाकी की चीज़े जैसे कि एक्स्टेर के पार्ट्स इंटरेर के पार्ट्स बॉड़ी यह सब कुछ चीज़े मारूती सुजुकी ने डेवलप करी है लेकिन इन दोनों ही कारों के लाँचिंग से पहले Toyota Company मारूती सुजुकी कारों को अपनी बाजिंग लगा कर इंडियन मा बात करूंगा जिनको Toyota Company बहुत जल्दी इंडियन मार्केट में लांच करने वाली है और इन में से एक दो कारे ऐसी भी है जिंको अगले महीने इंडियन मार्केट में लांच किया जाना है और वह कारे डेफिनिलिए इंडियन माहीने लांच होने के बाद तबाहिसी मचा दे तो इसको अगले महीने लांच किया जाना है और ये इनुवा क्रिस्टा का अपग्रेड़ेड वर्जन होने वाला है इस कार के डाइमेंशन थोड़े से बढ़े रहेंगे as compared to इनुवा क्रिस्टा यानि इस कार की length, width और height बढ़ाई गई है और ये कार दिखने में इनुवा क् इसके अलवा इसका रियर का इंटेर कंप्लेटली नया रहने वाला है और कुछ रिपोर्ट में ये भी मेंशन किया गया है कि टोईटर कंपनी इसकार के अंदर बहुत सरे advanced level की features दे सकती है जैसे कि आपको ADAS level 2 technology को option मिल जाएगा, 360 degree camera को option offer किया जाएगा, इसके अलावा wireless smartphone charging, heads up, display, sunroof भी offer किया जाएगा, जो के अच्छे का सी बात है क्योंकि आज के डेप में Innova Crystal और Fortuner के अंदर आपको sunroof को option नहीं मिलेगा, लेकिन Toyota Company High Cross के अंदर sunroof को option दे सकती है, और recently Toyota Company ने Urban Cruiser High Rider के अंदर sunroof भी दिया था, जो कि अपने segment का सबसे बड़ा panoramic sunroof है, तो इस car के अंदर भी आपको sunroof को option मिलने वाला है, जो कि अच्छी का सी बात है, इसके अलावा धेर सारे features आपको Toyota के इस car के अंदर देखने को मिल जाएगे, कीमत के अगर म 20 लाग रुपई के ऊपर ही रहेगी, और ये car next month Indian market में launch होने वाली है, जैसे ही ये car Indian market में launch हो जाएगी, मैं इसका detail review वीडियो ज़रूर लाओंगा, उसके लिए आपको चनल को subscribe करके बल रखना है, जो second number की कार आती है, जिसको Toyota Company बहुत जल्दी Indian market में launch करने वाली है, वो ह लाँच किया था, जो कि काफी तूफान मचा रहा हैं Indian market में, इसके exterior में changes करेंगे, इंटेर के features को upgrade किया जाएगा, इंजिन को update किया जा सकता है, और बहुत सरे features आपको common देखने को मिल जाएंगे, बरेजा facelip model के मुकाबले, क्योंकि ये बरेजा का rebatch version है, जिसको Toyota Company ने जो third और fourth number की कार जाती है, जो कि rebatch कारे होने वाली है, वो है belta और दूसरी है rumian, belta rebatch version है, siyas का और rumian rebatch version है, अर्टिगा का, इन दोनों ही कारों को global market में launch किया गया है, और दोनों ही कारों को बोचल दी, Indian market में launch किया जाएगा, इन दोनों कारों के बार में मैं detail में बात न देखने वाली है, और यहां पर आपको सिर्फ Toyota का logo देखने को मिल जाएगा, इसके अलावा आपको कोई भी changes देखने को नहीं मिलेगे, और कीमत आपको थूड़ी सी ज्यादा देखने को मिल जाएगे, as compared to RT का और CR, जो fifth number की कार है, जो कि launch होने के बाद definitely तबाही सी मचा द तोयेटा कंपनी रेव 4 को एमजे हेक्टर और टाटा हैरियर के सेग्मेंट में उतार सकती है, अगर इस अकार को उपर वाले सेग्मेंट के अंदर उतार आ जाता है, यानि जिस सेग्मेंट के अंदर सिट्रॉन C3 आती है, इसके अलवा हूंडाई की Tucson आती है, उस सेग्में को इतना भी पसंद नहीं किया जादा, हलाकि फॉर्चुनर एक बास जादा भी कीगी, लेकिन इस अकार का सेल आपको थोड़ा सा कम देखने को मिल जाएगा, तो बहुत से रिपोट में ये भी मेंशन किया रहा है कि टोयेटा की रेव 4 इंडिन माकेट में लाँच होने के पाद टाटा हैरियर और एमजेक्टर के साथ खंपिक करने वाली है क्योंकि टोयेटा के रेव 4 के दाइमेंश्ञास काफर ज़या जादा मिलते जुलते में बताएगा कि टोयेटा कंपनी इसकार को किस सेगमेंट के अदर उतार दी है और इसकार की कीमत कितनी रहेगी मेरे हिसाब से इसकार की किमत 15 या फिल 16 लाग से शुरू होनी चाहिए लेकिन अब्योसरी बात है ये टोयेटा का प्रोड़क्ट है तो इसकार की किमत आपको थूड़ी सी जाधा ही देखने को मिलने वाली है और रिसनली टोयेटा ने ये भी अनौसमेल किया था कि वो इंडिया में अब मैनुफेक्चरिंग नहीं करने वाली तोयेटा को इंडियन गवर्मेंट को बहुत ज़दा टैक्स पे करना पड़ता है उसके वज़े से टोयेटा की जितने भी कार है उनके प्राइज आपको काफ्री ज़दा देखने को मिल जाएंगे और टोयेटा मारती सुजगी साथ मिलकर कुछ कारों को इंडियन माकेट में बेच रही है जैसे कि ग्लांजा हो गई अर्बन कुरूजर हो गई और रीसनली हाई राइडर को भी इंडियन माकेट में लाँच किया था लेकिन जो अपकमिंग प्रोड़क्ट है वो भी जॉइ झाल